Assalamoalikum viewers, आज मैं आपको belt wali shalwar ki cutting and stitching बताऊंगी। shalwar की लेंथ हमारी 36 इंच है। 2 इंच हमने इलास्टिक का फोल्ड करना है 38 इंचज़, और 1.5 इंच हमने नीचे पांचे का फोल्ड करना है, तो 39 एंड हाफ इंच हमारी टोटल लेंथ आ रही है। अब हमने ऊपर से 8.5 इंच बेल्ट का छोड़ते हुए 29.5 इंच पर निशान लगाना है। ये देखें, ये देखें यहाँ से मैंने 8.5 इंच छोड़ा है और यहाँ 8.5 से मैं रख रही हूँ इंची टेप को पांचे पर, और पांचे की लेंथ लेनी है हमने यहाँ से, तो हमारी टोटल लेंथ 29.5 आ रही है। यहाँ पर हमने निशान लगाना है चौक से और इस लाइन को हमने सीधा सीधा मार्क करते हुए पूरी लाइन लगा लेनी है। अब हम इसकी cutting कर देंगे। इसके बाद हमने साइड की किनारी को निकालना है, क्योंकि इसकी वजह से shalwar में खिंचाव आता है। अब हम इसकी चौड़ाई लेंगे पांचे की। पांचे की चौड़ाई हमारी 15 इंच है। 15 इंच पर हम चौक से निशान लगाकर एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। ये देखें, पांचे को मैंने फोल्ड किया है और एक्स्ट्रा कपड़े की हमने cutting कर दी है। व्यूअर्स, पांचे की चौड़ाई हमारी 15 इंच है टोटल। ये देखें, इसे फोल्ड करके मैं दिखा रही हूँ आपको। टोटल चौड़ाई हमारी 15 इंच आई है और लेंथ हमारी आ रही है 31 इंच। अब हमने कलियाँ काटनी है, तो इसके लिए मैंने कपड़े को डबल करके इसकी किनारे निकाल लूँगी। अब हमने पांचे को इस कपड़े के साथ रखना है ऊपर से बराबर करते हुए, और यहाँ पर जहाँ तक पांचे की लेंथ आ रही है चौक से मार्क करना है हमने। इसके बाद हमने आसन का साइज़ लेना है। इसी निशान से हमने आसन का साइज़ मार्क करना है। 10 इंच पर आसन का साइज़ है हमारा। ये हेल्दी लेडीज़ की shalwar है, तो इसके लिए हमने इस साइज़ में आसन लिया। आप अपने साइज़ के मुताबिक रख लें। कलियों की चौड़ाई हमारी 16.5 इंच आ रही है। shalwar हमने खुली cutting करनी है, इसलिए ये साइज़ आ रहा है, तो आप अपने साइज़ के हिसाब से रख लेंगे। 10 इंच हमने एक साइड पर रखा है, तो 10 इंच हमने इसके बिल्कुल अपोजिट साइड पर बिल्कुल सामने 10 इंच पर हमने मार्क करना है, और 1.5 इंच हमने इस कट पर, ये देखें इस तरीके से हमने कट लगाना है 1.5 इंच पर दोनों साइड पर, और कपड़े को उठाते हुए इस तरीके से रखना है। दोबारा से मैं रख कर बता रही हूँ, इस कट से हमने कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखें इस तरीके से ये आ जाएगी इस शेप में। अब हम इसकी cutting करेंगे।
और इस कलियों को ऊपर रखते हुए ये पांचे हमने साइड पर रखे हैं और ये कलियाँ cutting हो गई हैं हमारी। अब हम बेल्ट की cutting करेंगे। इसके बाद बेल्ट का साइज़ हमने साढ़े आठ इंच रखना है। ये देखें इस तरीके से कपड़े को मैंने डबल फोल्ड करके रखा है और साढ़े आठ इंच हमने shalwar की लेंथ में से कम किया था बेल्ट के लिए, तो बेल्ट का साइज़ हमने साढ़े आठ इंच रख रख कर और अब हम इसकी चौड़ाई लेंगे। चौड़ाई हमने सत्ताईस इंच रखनी है और अब हम इसकी cutting कर देंगे। ये देखें belt wali shalwar हमारी cutting हो गई है। अब हम इसकी stitching स्टार्ट करेंगे। ये पांचा लिया है हमने और अब कली इसके ऊपर रखनी है इस तरीके से। एसन वाली साइड जो है वो हमने दूसरी साइड पे रखनी है और जो साइड लेंथ में पांचे के बराबर है इस साइड को हमने पांचे के साथ जॉइंट करना है। ये देखें इस साइड को बराबर रखते हुए हमने कली को पांचे के साथ जॉइंट करना है नीचे तक। ये एक कली हमारी जॉइंट हो गई है। ये देखें मैं इसे आपको खोल के बता रही हूँ इस तरीके से। अब हम दूसरी कली को भी इसी तरीके से रखेंगे, एसन की साइड दूसरी साइड पर, और जो लेंथ में कली के पांचे के बराबर है तो इसे हम पांचे के साथ रखते हुए सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रखनी है पांचे और कलियों की, और उल्टी साइड पर हम इसकी सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से हम इसको नीचे तक जॉइंट कर लेंगे। ये मैंने खोल कर रख दी है और दूसरी साइड की भी मैंने इसी तरीके से कलियां जोड़ ली हैं। अब हम एसन की सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड के एसन की मैंने सिलाई लगा ली है। ये बेल्ट है, बेल्ट को भी हमने दोनों साइड से जॉइंट करना है। ऊपर से हमने इलास्टिक के लिए सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। इलास्टिक के लिए फोल्ड करते हुए हमने नेफा बनाना है। दो इंच हमने मार्जिन रखा था फोल्डिंग के लिए। आप चाहें तो इलास्टिक भी लगा सकते हैं। अब हम इसे जो ऊपर सिलाई हमने लगाई है इसे हम इस तरीके से टाँके को तोड़ते हुए खोल देंगे ताकि हम इसमें से इलास्टिक को गुजार सकें।
बेल्ट को मैंने डबल करके सेंटर में कट का निशान लगाना है। ये देखिए, अब हमने shalwar में प्लेट्स डालनी है तो shalwar को बिल्कुल आसन के साइड में दोनों तरफ फ्रंट और बैक के आसन को बराबर करते हुए पांचे को हमने इस तरीके से बराबर करना है और इसको फ्रंट की तरफ मोड़ना है चार इंच इस तरीके से। दोबारा से फोल्ड करके बता रही हूँ, पांचे को सेंटर करके हमने फ्रंट की तरफ मोड़ना है चार इंच। दूसरी साइड पे भी हमने पांचे को बराबर करना है और चार इंच इसको फ्रंट की तरफ बराबर करते हुए फोल्ड करना है और नीचे वाले पार्ट को हम हटा देंगे। इस तरीके से हमने ये प्लेट डालनी है। अब हमने एक प्लेट से लेकर दूसरी प्लेट तक फुल सिलाई लगानी है चुनट्स के लिए। ये देखें, यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट कर रहे हैं। ये सिलाई हमने बिल्कुल फुल रखनी है। यहाँ से हम बाहर निकाल लेंगे और इसमें चुनट्स डाल लेंगे। ऊपर वाले धागे को हमने हल्का हल्का सा खींचते जाना है। ये सेंटर है आसन का और टोटल इंच जो है हमारा साढ़े चार इंच एक साइड पर आना है और टोटल जो हमारी चुनट्स आनी है वो नौ इंच पर आनी है। तो अब हमने ये बेल्ट लिया है। बेल्ट के सेंटर को आसन के सेंटर के साथ बराबर करते हुए यहाँ से हमने shalwar को जॉइंट करना है। ये देखें, बेल्ट को हम इस तरीके से सेंटर में रखते हुए सिलाई स्टार्ट करेंगे और दोबारा से मैं इंची टेप रख कर देख रही हूँ कि हमारी चुनट्स साढ़े चार इंच एक साइड की होनी चाहिए। और अब हम इसको stitching करते जाएंगे। ये बैक तक हमने सिलाई लगानी है और बैक के आसन को देखना है। अगर ये बराबर आ रहा है तो ठीक है, अगर कपड़ा थोड़ा ज़्यादा है तो आप एक छोटी सी प्लेट बैक की साइड पर दे लें। ये हमारी shalwar का बैक बराबर है इसके। तो अब हम दूसरी साइड तक सिलाई ले आए हैं और ये चुनट्स भी इसके बराबर आ गई हैं। सेंटर तक हम सिलाई लगाकर बेल्ट हमारा जॉइंट हो गया है। अब हमने इसको सीधा करना है और एक पैर की सिलाई लगानी है बेल्ट पर। ये देखें, इस तरीके से बेल्ट को हमने ऊपर की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है। बेल्ट हमारा तैयार हो गया है। अब हमने नीचे से पांचे बनाने हैं। ये पांचे का भी हमने डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए रखा था, तो मैंने पेपर बुकरम की पट्टी इसी पर लगा ली है और कपड़े को फोल्ड करते हुए अब हम इसके किनारे पर सिलाई लगाएंगे और एक ऊपर की तरफ। तब हम ऊपर की तरफ पहले सिलाई लगा रहे हैं। आप चाहें तो अलग से फोल्डिंग के लिए कपड़ा ना छोड़ें और अलग से फोल्ड करने के लिए कपड़ा लगा लें। अब हम एक किनारे पर सिलाई लगा लेंगे।
पांचा हमारा तैयार हो गया है और हमने अंदर की सिलाई भी लगा ली है। एक पांचे से लेकर दूसरे पांचे तक हमने इसको अंदर से जॉइंट कर लिया इस तरीके से। ये देखें, अब shalwar हम सीधी करके आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से हमारी shalwar की लुक आई है। ये देखें, shalwar हमारी तैयार हो गई है। व्यूवर्स, वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।